जय श्री श्याम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज मैं आपको बताऊँगी कि बच्चों को अगर सर्दी, जुकाम, खांसी या कफ कुछ की भी शिकायत है तो कैसे आप बच्चों की दूर करें। देखिए, हम छोटी छोटी बातों के लिए डॉक्टर के पास तो जा नहीं सकते हैं, डॉक्टर के पास जाएँगे तो वो दवाई देंगे और जब ज़्यादा हो जाए तो जाएँ, लेकिन एक दो दिन तो आप घर पे करके देखें कि आपको इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि ये जो चीज़ें मैं आपको बताऊँगी बिल्कुल पुराने तरीके वाले से बताऊँगी, जिससे बहुत जल्दी से फ़ायदा हो जाता है। एक ही रात में जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। हमने भी अपने बच्चों के साथ की थी और आगे भी हम अपने बच्चों को कराते रहेंगे। और ये सदियों से चली आ रही है, हमारी दादी नानियाँ भी यही करती थी। तो चलिए शुरू करते हैं, बताती हूँ मैं आपको कैसे करना चाहिए। सबसे पहले तो आप देखें कि आपके बच्चे को सर्दी जुकाम कैसी है। अगर पानी निकल रहा है नाक से तो वो सदगर्म की शिकायत है। अगर आप उसकी छाती पर हाथ रख के देखें तो उसकी धड़कनें तेज चल रही है और थोड़ी थोड़ी खांसी है तो वो जुकाम खांसी के उसमें आ जाता है। तो आप क्या करेंगे उस टाइम पे? अब बच्चा है, उसे तो हम कोई गरम गरम चीज दे नहीं सकते हैं, ज़्यादा गरम गरम कुछ भी ऐसा नहीं देना है। बच्चे को आप लहसुन की माला बनती है एक तो, जो लहसुन की कलियाँ होती है ना, उन कलियों को आप छील करके पिरो लें और पिरोने के बाद उसे आप पहना दें। इससे क्या होता है, देखिए लहसुन में होती है गर्माहट और उसकी खुशबू से जो है बच्चे की नाक में खुशबू आएगी। छाती तक वो माला होनी चाहिए। उन्हें आप सुई धागा से पिरो लें और तो वो माला बन जाएगी और उसके बाद उसकी नाक से वो खुशबू जाएगी। आप देखेंगे दो से तीन दिन में बच्चा जो है सही हो जाता है, उसकी जुकाम जो है ठीक हो जाती है और जो धड़कनी है वो भी ठीक हो जाती है। क्यों? क्योंकि ना जो उसमें से गर्माहट निकलेगी और छाती के ऊपर पड़ी रहेगी तो वो छाती से भी अंदर जाएगी। दूसरा आप साथ में ये भी कर सकते हैं, सरसों का तेल लें आप, तीन से चार चम्मच ले ले, आधी कटोरी ले ले। ये तेल तो मैं कहती हूँ आप हमेशा बनाकर ही रख लें बच्चों को। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं आप इस तेल को जरूर बना करके रखें। सबसे पहले तो सरसों का तेल ले ले। वैसे देखिए गर्माहट में तो सरसों का तेल, तिल का तेल, तिल का तेल सर्दियों में लेते हैं, गर्मियों में आप सरसों का तेल ले ले। अगर आपको ये तेल पसंद नहीं है आप नारियल तेल ले ले, कोई बात नहीं। उसमें आप कुछ पाँच से छह कलियाँ लहसुन की डाल दें, साबुत ही डालनी है, कूट के नहीं डालनी है। उसके बाद उसमें कुछ आप अजवाइन के दाने डाल दें, आधी चम्मच के करीब, और थोड़ा सा आप उसमें नीम की पत्तियाँ डाल दें। उस तेल को आप बिल्कुल धीमी आँच पर पकाएँ। कैसे धीमी आँच पर? तवा पे रख दे उस तेल को और उसे धीमी धीमी आँच में पकने दें, जब तक लहसुन काली ना हो जाए। ये बिल्कुल सीक्रेट है दोस्तों, बिल्कुल टिप्स जो है ना, ये इतने गहरे हैं, आपको आज तक किसी ने ऐसी बात नहीं बताई होगी कि जो सीधी बस गैस पे रख दे वो जल जाता है और उसके बाद वो तेल इतना कामयाब नहीं रहता। जो ये तवे के ऊपर धीमी धीमी आँच पर पकेगा ना, ये तेल आपको बहुत आपके बच्चे को काम देगा। आप इस तेल को तवे पे रख दिया और वो धीमी धीमी आँच पर एकदम लहसुन जब वो बिल्कुल काली जैसी हो गई, यानी कि बादामी कलर जैसी होगी, आप गैस को बंद कर दें और उसे अपने आप ठंडा होने दें उस तेल को। बस इसके अंदर सारे इसका जो गुण था लहसुन का, अजवाइन का, नीम का, सारे आ गए। बस उसे आप कपड़ छान कर लें, पतली चलनी से छान लें, ठंडा होने के बाद उसको आप बोतल में भर के रख लें। छोटे बच्चे के लिए रामबाण है ये दवा। इसको आप हल्का सा जब आप लगाएँ, हल्का सा गुनगुना सा हो, एकदम गर्मी है तो वो अपने आप ही जो है थोड़ा सा गुनगुना ही होगा। और जैसे सर्दी है तो उसे आप हल्का सा गुनगुना कर लें। गुनगुना कैसे करना है आपको? एक कटोरी में पानी गर्म करें और उसके अंदर फिर थोड़ा सा ये दो चम्मच तेल या एक चम्मच तेल आप लेकर के उस पानी के अंदर आप रखें। गर्म पानी ले लिया, गैस वगैरह कुछ नहीं जलानी है, बस आपने गर्म पानी कर लिया, गैस के फ्लेम को बंद कर दें। उसके ऊपर आप कटोरी रखें, तेल देखें गुनगुना, एकदम गुनगुना मतलब निवाया तेल हो जाना चाहिए और उसे आप अपने हथेली में लगा करके देखें, एक बूंद वो सहन वाला है, आप वो देखेंगे ना अपनी स्किन पर देखेंगे तो एकदम सहन करने वाला हो, तब आप उसे क्या करें अपने बच्चे की जब वो रात को सोने का टाइम हो ना, तब उसकी छाती में हल्का सा जो उसने पहन रखा है कपड़े कपड़े में पहने पहने ही आप उसे अंदर तेल की उसकी मालिश कर दें। कहाँ पर करेंगे? छाती पर करें, उसे उल्टा करके उसकी पीठ पे कर दें। बस आप देखें पूरी रात उसकी जो खड़खड़ की आवाज आ रही थी ना, खड़खड़ कर रहा था मुँह से या फिर वो आवाजें आ रही थी उसके मुँह से, सा जो छाती में खड़खड़ धड़कने सी जैसी आवाज आ रही थी, ये सारी बंद हो जाएगी और बढ़िया से वो नींद लेगा। और आप देखेंगे कि सुबह बच्चा जो है आपका फिफ्टी परसेंट सही हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमने जो ये चीजें मैं आपको अपने मन से नहीं बता रही हूँ, हमारी दादी नानियों के ये नुस्खे हैं और हमने भी ये किए थे, हमारे बच्चों से को जो है बहुत लाभ इसे मिला था। आप भी ये करेंगे आपको अच्छा लगेगा। अगर आपके पास कोई भी दवाई वगैरह नहीं है, आप एक बार ये कर लें, क्योंकि ये सभी के पास घर में होता है ना। और ये तेल छोटे बच्चों के लिए हमेशा बना करके रखें, आप देखेंगे इससे कितना फायदा होता है। अगर आपके पास ये भी नहीं है, आप ये भी नहीं कर सकते, कोई बात नहीं। तीसरा और मैं आपको बता देती हूँ, नारियल का तेल है, नारियल का तेल ले ले, सरसों का तेल है, सरसों का तेल ले ले, जो आपके पास अवेलेबल है वो ले ले। ये मैं आपको तीसरा नुस्खा बता रही हूँ, ठीक है। उसमें आपको तुलसी की पत्ती होती है ना, वो आप छह से सात डाल दें नारियल का तेल में। फिर तवे पे आप रखें और कटोरी में, कटोरी को उसके ऊपर रख दें। एकदम अच्छे से धीमी धीमी आँच में इसे पकने दें और गैस की फ्लेम को बंद कर दें। तुलसी के पत्ते को कोई ज़्यादा जलाना नहीं है, सिर्फ़ बस हल्का सा वो गर्म हो जाए। गर्म होने पर वो उसका अपना स्वरस जो तुलसी का होता है ना रस, वो उस तेल में आ जाएगा। बस हो गया तेल। अब आप इसे गर्मियों में आराम से लगा सकते हैं। ये है जब ठंडा गर्म का मौसम हो तो आप ये तेल आराम से लगा सकते हैं बच्चे को। बिल्कुल उसे ठंडा होने पर उसे उस देखिए अच्छे से हो गया, उसे ठंडा होके उसे आप बोतल में भर के रख लें। इसमें से आपने एक भी काम कर लिया, आप देखेंगे आपके बच्चा जो है पूरी जो सर्दी है, खांसी है, जुकाम है, बदलते मौसम में है कि गर्मी की वजह से लग गई है, ये सब चीज़ें ठीक हो जाती है। जब ये छाती खड़खड़ की आवाज़ आती है या फिर ऐसी कोई बात होती है कफ वाली, बिल्कुल सही हो जाती है और इसमें कोई भी घबराने वाली बात नहीं होती। फिर अगर आपको नहीं सही हो रहा है, एक रात अगर आपके पास ऐसे है और आपको लग रहा है कि नहीं मुझे तो डॉक्टर को दिखाना है, तो आप दिखा सकती हैं। एक चीज़ और करें, चाय जब आप बनाते हैं वो चाय आप थोड़ी सी दे दें। उस चाय में कुछ डालिएगा नहीं, कहीं आपने लौंग डाल दी, इलायची डाल दी, बच्चे को नहीं डालना होता है लौंग वगैरह, ठीक है। आपको थोड़ी सी सिर्फ़ चाय, जो आप चाय लेते हैं ना, वो चाय हल्की सी गुनगुनी सी बच्चे को आप दे दें। अगर आपका बच्चा चम्मच से नहीं पी रहा है, आप बोतल से दे रहे हैं, तो बोतल को अच्छे से उबालें, उसको उबलते हुए पानी में डाल करके, फिर उसको अच्छे से धो करके फिर उसमें डाल करके आप उसे दे दें। इससे उसको क्या होगा, उसकी छाती में थोड़ी सी गर्माहट जाएगी और जो है वो सही हो जाएगा। इन बातों का जब आप ध्यान रखेंगे छोटे बच्चों का, तो आपका बच्चे को जो है बिल्कुल भी नजला, जुकाम, कफ, ये चीजों की जो परेशानी होती है वो बिल्कुल छू हो जाएगी और आप आराम से अपने बच्चे को पाल लेंगे। देखिए, जिनके घरों में सासू माँ हैं या फिर माँ हैं या फिर कोई दादी वगैरह हैं या अड़ोस पड़ोस में कोई बड़े बुजुर्ग हैं, तो वो आपको ये चीजें बता देंगी, आपका सही हो जाता है। जिनके पास ऐसे कुछ है नहीं है, बड़े बुजुर्ग नहीं है, तो वो बड़ी परेशान हो जाती हैं और सीधे डॉक्टर के पास भागते हैं, पता नहीं क्या हो गया, पता नहीं क्या हो गया। और मैंने भी अपनी आँखों से देखा है कि वो पूरी जो है सर्दी, यूँ कहते थे हमने अपने बच्चों को लेके पूरी सर्दी हम भागे हैं, अब हमें कुछ रिलैक्स हुआ है। तो थोड़ी सी समझदारी से आप देखेंगे ना कि आपका बच्चा बिल्कुल रिलैक्स हो जाएगा। और अच्छे से चार पाँच साल तक के बच्चों को बड़ी ये परेशानी आ जाती है और उसके बाद जो है माँ बाप बड़े परेशान हो जाते हैं, पूरी रात उन्हें जागना पड़ता है, दिन भर पूरा काम करना पड़ता है।
बड़ी मुश्किल में आ जाते हैं। ये चीज़ें थोड़ी सी जब आप समझ जाएँगे तो आपके बच्चा भी जो है बहुत अच्छे से जो है आपको भी सोने देगा, उसे भी आपको दिक्कत। हाँ ये छोटी मोटी तो देखिए चलती है, हर बच्चों में चलती है, बड़ा नाजुक सा शरीर होता है, हमें भी ये चीज़ें हो जाती है तो बच्चों की तो बात बहुत बड़ी बात है क्योंकि वो बहुत नाजुक होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, बहुत कोमल होते हैं, उन्हें बड़े ध्यान से रखना होता है। अगर आप अकेले हैं, घबराइए नहीं, आप इस तरह से करिए। कहीं पर भी पढ़ के, कहीं पर भी सुन के आपने लौंग, अदरक वाली चाय या फिर जो है भारी भरकम की गर्म चीज़ें, भारी भरकम गर्म कपड़े नहीं, ऐसे नहीं करना है, नहीं तो बच्चे का सांस रुक जाता है ना, उसे वैसे ही नॉर्मल रहने दे, जैसे वो नॉर्मल रहता है उसे ऐसे ही रहने दे। ज़्यादा आप लद लद के कपड़े पहनाएँगी, ज़्यादा ऐसे करेंगी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, ठीक है? आपको इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। ये छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे, आपके बच्चे को आप अच्छे से जो है पाल लेंगी। अच्छे से जो छोटा बच्चा है, इसे आप एक महीने से लेकर बच्चे को आप इसे पाँच साल तक के बच्चे को आप ये कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर आपका बच्चा तीन महीने का है, चार महीने का है, छः महीने का है, पाँच साल का है, आप ये चीज़ आजमाएं, आपको बहुत फ़ायदा होगा। आप देखेंगे कि एक ही रात में आपको कितना फ़ायदा हो गया है। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और कमेंट्स करके बताइएगा आपको और कौन सी वीडियो देखनी है, किस बारे में आपको जानकारी लेनी है। आप लोगों ने कहा था कि रंग गोरा करने के लिए बताएं, तो मैं आपको कल जरूर आपको बताऊंगी कि रंग बच्चों का कैसे गोरा किया जाता है, ठीक है। अगर कोई और कमेंट्स आ गया तो मैं उसकी जरूरी बात होगी तो पहले मैं उसको शेयर कर दूंगी, इसको बाद में कर दूंगी, लेकिन मैं आपको बताऊंगी जरूर। जो आप लोग कहते हैं मैं वही आपके साथ वीडियो वही बना करके देती हूँ, क्योंकि मुझे कुछ पढ़ने की तो जरूरत है नहीं, क्योंकि हमें तो ऐसा तजुर्बा हो गया है कि हम जो बता सकते हैं आप लोगों को, और कोई ज़रूरत नहीं है कि मैं आपको देख के या ऐसे करके बताऊंगी, कोई मुझे ऐसी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपको फिर भी कोई और कुछ पूछना है तो आप ज़रूर ये बात पूछें, हम आपको ज़रूर बताएंगे, ठीक है। मिलती हूँ फिर से एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ।